नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको पित्त की पथरी को दूर करने के लिए कुछ घरेलू उपचारों के बारे में बताएंगे। पित्त में पथरी बनना एक पीड़ादायक समस्या है। 80% पथरी कोलेस्ट्रॉल से ही बनती है। पित्त लीवर में बनता है और इसका भंडारण गॉल ब्लेडर में होता है। यह पित्त फैट युक्त भोजन को पचाने में मदद करता है, लेकिन जब पित्त में कोलेस्ट्रॉल और बिलीरुबिन की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो पथरी का निर्माण होता है। पित्त की पथरी को घरेलू उपचार के माध्यम से भी ठीक किया जा सकता है। तो आइए अब जानते हैं उन घरेलू उपचारों के बारे में। इससे पहले सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, आप ऐसे फलों का जूस भी पी सकते हैं जिनमें विटामिन सी प्रचुर मात्रा में होता है, जैसे कि संतरा, टमाटर आदि। इनमें मौजूद विटामिन सी शरीर के कोलेस्ट्रॉल को पित्त अम्ल में परिवर्तित करती है, जो पथरी को तोड़कर बाहर निकालता है। आप विटामिन सी संपूरक ले सकते हैं। पथरी के दर्द के लिए यह एक उत्तम घरेलू उपचार माना जाता है। अगर आपको पित्त की पथरी की समस्या है तो आप गाजर और ककड़ी का रस प्रत्येक 100 मिलीलीटर की मात्रा में मिलाकर दिन में दो बार ज़रूर पीजिए। इन समस्या में से अत्यंत लाभदायक घरेलू नुस्खा माना जाता है। ये कोलेस्ट्रॉल के सख्त रूप को नरम कर बाहर निकालने में मदद करती है। पथरी के लिए हल्दी एक उत्तम घरेलू उपचार माना जाता है। यह एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है। ऐसा माना जाता है कि एक चम्मच हल्दी लेने से लगभग 80% पथरी खत्म हो जाती है। सेब डॉक्टर को दूर रखने में बहुत ही मदद करता है, इसलिए एक गिलास सेब के रस में सेब साइडर सिरका का एक बड़ा चम्मच मिलाकर नियमित रूप से दिन में एक बार ज़रूर सेवन कीजिए। सेब में मैलिक एसिड होता है जो पित्त पथरी नरमी में सहायता करता है और सिरका पत्थर के कारण कोलेस्ट्रॉल बनाने से लीवर को रोकता है। यह एक पित्त की पथरी के हमले के दौरान दर्द को कम करने के लिए भी माना जाता है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।